नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के सामने आ गया हूं और दोस्तों आज मैं एक बार फिर से बात करने वाला हूं Beltron के टॉपिक पर। हाँ दोस्तों, और जिस टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूं वो टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप बोल सकते हैं कि काफी स्टूडेंट बहुत ही लंबे दिनों से इंतजार कर रहे थे और उसके बाद जो है आज उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई हुई है। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप मेरे इशारा को समझ गए होंगे। मैं उनके लिए बात कर रहा हूं जिन कैंडिडेट का kyc रिजेक्ट हो गया था, यानी कि 577 कैंडिडेट के बारे में। दोस्तों उनके लिए आज बहुत ही बड़ी अपडेट आई हुई है। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ना सिर्फ अपडेट आपको जानना है बल्कि हर छोटी सी छोटी बातों को जानना है जिसके वजह से आपका kyc रिजेक्ट हो गया था और उसके बाद आपको लंबा इंतजार करना पड़ा है। अब आप कोई भी गलती ऐसा मत कीजिएगा कि फिर से आपका kyc रिजेक्ट हो जाए, और उन सारी बातों को आज मैं डिस्कस करने वाला हूं। साथ ही दोस्तों मैं और भी कुछ टॉपिक पर बात करने वाला हूं जो आप बोल सकते हैं ज्वाइनिंग से संबंधित है। तो दोस्तों वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो के मेन टॉपिक पर आते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप पहली बार Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर विजिट किए हैं तो भी आप Helping Gourav यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। और साथ ही दोस्तों अगर आप अभी तक मेरे टेलीग्राम ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्द से जल्द आप लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप में जो Beltron का ग्रुप है उसमें 2700 प्लस कैंडिडेट जुड़ चुके हैं। आपका भी मोस्ट वेलकम है, आप लोग भी जल्द से जल्द जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दिया हूँ। और साथ ही दोस्तों अगर आप अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए। मेरा यूजर नेम है हेल्पिंग अंडर स्कोर गौरव, या फिर दोस्तों आप आज के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे चले जाइए, वहां आपको मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात कि इंस्टाग्राम पे मैं कोई भी लॉक नहीं लगाया हूँ। लॉक नहीं लगाने के पीछे सिर्फ एक ही रीजन है कि आपके पास जो भी समस्या आपकी है आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, आप अपनी समस्या को मुझ तक पहुंचा सकते हैं। अगर आपकी समस्या का सॉल्यूशन मेरे पास होगा तो मैं 100% आपको रिप्लाई करूंगा और 100% मैं आपको जो है जो भी आपकी समस्या का सॉल्यूशन होगा वो मैं आप तक पहुंचा दूंगा। और अगर आपके समस्या का मेरे पास समाधान नहीं होगा तो मैं आपको कम से कम एक अच्छा सुझाव जरूर दे दूंगा जो आपका जो बोल सकते हैं जो आपके काम को आसान कर सके। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अपने मेन टॉपिक पर आते हैं। इंस्टाग्राम पे आप फॉलो कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दिया हूँ। दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करेंगे kyc के लिए। हाँ दोस्तों, उन सभी स्टूडेंट के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आई हुई है जिनका kyc रिजेक्ट हो गया था। उनका आप बोल सकते हैं उनके चेहरे पे एक हंसी आ जाएगी इस वीडियो को देखकर, थोड़ा सा राहत मिलेगा कि उनका kyc का लिंक जो है फिर से ओपन किया जा रहा है। ठीक है, कब किया जा रहा है तो 13 मार्च 2021 को। आप समझ सकते हैं आज 6 मार्च है और 13 मार्च को जो एक्टिवेट कर दिया जाएगा लिंक। 13 मार्च से आप kyc कर सकते हैं। इस चीज को आप लोग सुन लिए होंगे। लेकिन एक चीज आप याद रखिएगा कि पिछले टाइम जब kyc का लिंक ओपन हुआ था तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो हड़बड़ी में जो आप बोल सकते हैं जल्दबाजी में आप जो है उसी दिन kyc करने के चक्कर में लगे हुए थे और बहुत सारे स्टूडेंट का kyc बार बार रिजेक्ट होने के बाद कुछ लोगों का तो एक्सेप्ट हो गया और कुछ लोगों का रिजेक्ट ही रह गया। तो आप लोगों में से किसी को भी हड़बड़ मत करना है, जल्दबाजी नहीं करना है।
ऐसा बिल्कुल नहीं है कि तेरह तारीख को लिंक एक्टिवेट होगा तो चौदह तारीख को या पंद्रह तारीख को या तेरह तारीख को ही बंद हो जाएगा, ऐसा तो कुछ है नहीं। तो आपको बिल्कुल निश्चिंत हो जाना है और आपको आराम से काम करना है। जो भी काम करना है धीरे धीरे समझ लेना है। जब आप अपने आप से संतुष्ट हो जाएंगे कि मेरा कहीं भी किसी भी जगह कोई प्रॉब्लम नहीं है और जो जानकार आदमी है उनको आप दिखा सकते हैं Beltron के स्टूडेंट से, या फिर आप मुझसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद जब आप कंफर्म हो जाएगा तभी आप जो है kyc कीजिएगा। अब इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि kyc का लिंक जो है ओपन हो जाएगा और उसके बाद आराम से आप सो जाइएगा। सोने भी मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन मैं आपको जल्दबाजी भी नहीं करना है। बहुत ही आराम से सारा चीज देखने के बाद ही आपको kyc करना है। और जिस स्टूडेंट का आप बोल सकते हैं कि बी सी वन के जगह बी सी टू या फिर फादर्स नेम में, मदर्स नेम में या खुद के नाम में कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम हो गया है, ठीक है, तो उन सभी स्टूडेंट को हड़बड़ा के kyc बिल्कुल नहीं करना है। सबसे पहले आप कोशिश कीजिए कि Beltron ऑफिस में जो है बात कर लीजिए, अपनी प्रॉब्लम को वहां पे बताइए और बताने के बाद उनको जो वो जो बोलेंगे उसके हिसाब से आपको करना है। अगर आप पटना के आसपास के स्टूडेंट हैं तो आप जो है जाके विजिट कर सकते हैं। आवेदन पहले दिए हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके आवेदन पर अभी तक अमल नहीं हुआ है तो आप जाके बोल सकते हैं कि सर हमने आवेदन दिया था, मेरी समस्या ये है, अभी तक नहीं हुआ है, उसके बाद ही आपको kyc करना है। ऐसा नहीं है कि तेरह तारीख को लिंक एक्टिवेट हो और तेरह तारीख को ही आप करने के लिए लग जाइए, बाकी पता चला कि आप फिर से वही गलती कर दिए और फिर से आपको इतना दिन जो है वेट करना पड़ गया। इस चीज को ध्यान में रखना है। आप Beltron ऑफिस में जरूर कॉल कीजिए, कंफर्म कर लीजिएगा, उसके बाद kyc कीजिएगा। और अगर वहां कॉल नहीं लगता है, फिर आपको वहां संतुष्टि नहीं मिलती है, तो आप मुझसे भी बात कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, कहीं भी आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं अपने फोन नंबर को भी आप लोग को काफी बार दे दिया हूँ। इस वीडियो में इस वीडियो में मैं कहीं भी जो है आपको फोन नंबर दे दूंगा, आप मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी करना है आपको आराम से करना है, अस्थिर से करना है, हड़बड़ाना नहीं है। अब बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट भी हैं जिनका जाति, आवासीय, आय, ई डब्ल्यू एस बहुत ही पुराना था और जल्दबाजी में क्योंकि लॉकडाउन था, बन नहीं रहा था, तो वो लोग जो है अपलोड कर दिए थे। मैं इन सभी कैंडिडेट को कहना चाहूंगा, देखिए तेरह तारीख को लिंक एक्टिवेट हो रहा है और आज छह तारीख को आप लोग को अपडेट कर दिया है। अपडेट के पीछे दो रीजन है, एक तो आप लोग को सुकून मिल जाए कि हम लोग का लिंक एक्टिवेट होने वाला है, और दूसरा ये है कि आप लोग अपने आप को जो है तैयार कर लीजिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि फिर से आप पुराना पेपर ही डालना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। निश्चिंत से आप लोग सारा पेपर बनवा लीजिए, चाहे वो जाति हो, आवासीय हो, आय हो या फिर ई डब्ल्यू एस हो। ई डब्ल्यू एस वाले को कहना चाहूंगा कि आपका जो इकतीस मार्च को जो एक्सपायर कर जाएगा ई डब्ल्यू एस, क्योंकि वित्तीय वर्ष तक चलता है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च, इकतीस मार्च आने वाला है। लेकिन इकतीस मार्च के पहले आप kyc अगर कर रहे हैं या फिर बीस मार्च को, तेरह मार्च को, पंद्रह मार्च को, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कर सकते हैं। लेकिन मैं एक चीज आपको और भी बताना चाहूंगा कि अगर आप नया बनवा सकते हैं तो बनवा सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वरना आप वो भी डाल सकते हैं। बाकी जाति, आवासीय, आय वगैरह जो भी दीजिएगा आप, आय तो लगेगा नहीं, जाति और आवासीय उसको आप नया दीजिएगा, नंबर एक चीज। नंबर दूसरी चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि फोन से फोटो खींचकर आप लोग मत दीजिएगा, क्योंकि जिनके फोन का आप बोल सकते हैं कैमरा सही नहीं रहता है, उनका जूम करने के बाद फोटो फटने लगता है। तो पाँच रुपया दस रुपया खर्च करके आप कहीं कैफे में चले जाइएगा, अपने डॉक्यूमेंट को आप लोग स्कैन करवा लीजिएगा। स्कैन करवाने के बाद कितना भी जूम किया जाएगा तो वो फटता नहीं है, सारा चीज सही से दिखता है। और फिर उसके बाद आपका जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस होता है उसमें आप पे जो है डाउट नहीं होता है और आपको सही से जो है पास कर दिया जाना, यानी वेरिफिकेशन आपका हो जाता है।
तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि पेपर जो भी आपको देना है वो स्कैन करके देना है, फोटो खींच कर नहीं देना है। पीडीएफ में आप डाल सकते हैं ताकि और भी बेटर हो। बाकी इस चीज़ को आप याद रखिएगा, जो भी प्रॉब्लम हो आपको या फिर जरा सा भी शंका लगे तो आप किसी अच्छे आदमी से कांटेक्ट कर लीजिएगा, चाहे मुझसे चाहे फिर और भी किसी से, और समझ समझने के बाद सारे बात को उसके बाद ही आप kyc कीजिएगा, जल्दबाजी में मत कीजिएगा। और बाकी तो आप लोगों को पता चल ही गया कि तेरह मार्च को kyc का लिंक एक्टिव हो रहा है। इस चीज़ को समझ लीजिए, सारे अपने आप को तैयार कर लीजिए और फिर kyc बहुत ही स्थिर से आपको करना है, हड़बड़ाना नहीं है। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, या फिर जो भी कैंडिडेट आपके नज़र में है कि उनका kyc रिजेक्ट हुआ है, उनको कॉल के माध्यम से, फोन के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से उनको बता दीजिएगा। ऐसा ना हो कि, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो आराम से सोए हुए हैं कि मेरा तो अभी बहुत लफड़े में हम फंसे हुए हैं, मेरा तो लिंक ही एक्टिवेट नहीं किया गया है, कैसे हम लोग kyc करेंगे। तो उन सारे स्टूडेंट को जगह भी देना, इस चीज़ को आप लोगों को याद रखना है। अब हम लोग बात करते हैं कि ज्वाइनिंग को लेकर जो सीसीटीएनएस वाले थे उन स्टूडेंट में से एक स्टूडेंट के साथ समस्या हुई है, एक दो स्टूडेंट के साथ, और वो कल स्टूडेंट फोन किए थे, काफ़ी आप बोल सकते हैं बात करते करते रोने लगे, ठीक है, क्योंकि उनको आप बोल सकते हैं बदतमीजी से उनके साथ बात किया गया है, फिर गलत तरीके से बात किया गया। वो बोले भी थे कि मेरे मुद्दे को आप उठाइए, लेकिन मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि मैं आपके मुद्दे को उठा भी रहा हूँ, लेकिन एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि अगर पाँच सौ बिरासी स्टूडेंट को सीसीटीएनएस में मिला है, उसमें से अगर पाँच, दस या पंद्रह स्टूडेंट के साथ होता है तो आपकी प्रॉब्लम है, आपको मैं समझ सकता हूँ। लेकिन अगर मैं इस चीज़ को अगर ज़्यादा मैं बढ़ा चढ़ाकर अगर बोलूँगा तो फिर और जो स्टूडेंट है वो बहुत पैनिक हो जाएंगे, बहुत ही डर जाएंगे और उनका फिर वो नर्वस फील करेंगे। फिर अगर उनके साथ अगर कोई टेस्ट वगैरह ले लिया या फिर कुछ भी हुआ तो वो हड़बड़ा जाएंगे। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस मुद्दे को आराम से सुलझाया जाए और आप सभी के साथ हम लोग हैं। जो आपकी समस्या थी वो सारा समस्या मुझे समझ में आ गया है। मेन बात यह था कि जहां आप ज्वाइन करने के लिए गए थे वहां पता नहीं था, हो सकता है कि सोमवार तक जो है वहाँ अपडेट हो जाएगा, उसके बाद आप लोग जाइएगा तो आप लोग का काम हो जाएगा, और नहीं होगा तो भी आराम से करना है, रोना नहीं है, हड़बड़ाना नहीं है, धैर्य रखिए, सारे लोगों का होगा, ज़्यादा विचलित नहीं होना है। कल मुझे भी बहुत बुरा लगा कि जब स्टूडेंट फोन करके जो है रोने लग गए, उनकी समस्या को हम लोग समझ सकते हैं, लेकिन थोड़ा धैर्य रखिए, सारा कुछ हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको काफी पसंद आई हो। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट करके जो है मेरे मनोबल को बढ़ाइए ताकि मुझे वीडियो बनाने में मजा आ सके। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगले वीडियो में। जाते जाते एक बार फिर से बोलना चाहेंगे कि अभी आप जो है Helping Gourav यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।